आज हम बनाने जा रहे हैं street food चिली पटेटो आए देख लेते हैं उसके लिए हमें किंकिन इंडिलेंस की जर्थ है सबसे पहले हमने दो आलू लिये हैं जिने हमने इस तरीके से लंबा लंबा स्टाइसेस में काट लिया है टू टेबल स्पिन कौन फ्रायर नमक लिया है हमने चिली फ्लेक्स रैड चिली पाउडर ब्लैक पेपर क्रश करा हुआ दो हरे मिर्च क्यों उसमें कटा हुआ प्याज क्यों उसमें कटा हुआ शिम्रा मिर्च और बिल्कुल फाइन चॉप किया हुआ गार्लिक आईए हग से पहले हम अपने यह जो हमने आलू को लिया है चिली पनेटो बनाने के लिए उसमें हम तू टेबल स्पूल कॉन फ्लार डालेंगे थोड़ा सा कॉन फ्लार हमें बात के चाहिए थोड़ा सा कॉन फ्लार हमें बात के चाहिए थो टेबल स्पूल कॉन फ्लार टेस्ट सॉल्ट तो टेस्ट, रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा हम इसमें जो हमने क्रश्ड कारिम में रिच लिया है उसे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे, इतना हमें मिलकुल अच्छे से मिलाना है इससे कि हमारा कॉन फार है, सारे आलों में अच्छी तरीके से लग जाए, आलों को अच्छी तरीके से मिला लिया है, अब हम इन आलों को डीफ फ्राइ करेंगे, देखिए हमने कड़ाई में तेल डाला है, तेल हमारा गरम हो गया है, उसमें हम अपनी पटैटोस को फ्राइ कर लेंगे, अच्छे से, हाँ पटैटोस को मीडियम गैस पर गोल्डर होन करना है, मीडियम गैस पर मिसले करेंगे, जिससे की अच्छे से अंदर तक पप जाए, हमारे जो आलों हमने फ्राइ करने से, अच्छे से गोल्डर ब्राउन हो गए है, अब इने हम निकाल लेते हैं, अलो को निकालने के बाद हमने कड़ाई में तेल लिया है, दो टेबल स् उसमें हम अपना जो हमने फाइनली चॉप्ड लेसन लिया है, उसे डाल देंगे, अच्छे पहले, इस पर हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, तो थलकसर सॉसे करना है, इजिए हमारे हमका सही सॉसे हो गया है, लेसन, उसके अच्छे में अपना अनियन कड़ा था उसे डाल देंगे, साथ में ग्रीन चिलीज, शिम्ला मेर्च, इनको सबको करके थोड़ा साम चला लेंगे, हलका से इसको सॉसे करेंगे, एक मिनिट के लिए, एक मिनिट से भी कम करें आप, अब तक यह सॉसे होते हैं, अब तक हम कॉन पास, नमक, और नाल मिर्च का पेज़ बना ले जो इस चिली पटेटा को हमारे ठिट करेगा, देखिए हमारा प्यादे शम्ला मेर्च हलकाल को खुसे हो गया है, उसमें अब भी पेज बनाया है, अब तक हम कॉन पार, नाल मिर्च और नमक का, आप जहाएं तो नमक बादर भी डालें, उसको हम इसमें डाल देंगे, एक टेबल स्पूल रैच चिली सॉस, वल टेबल स्टेबल टेबल टेमाटो केचप, हाफ टेबल स्पूल रैच चिली पाउडर, प्रेश ब्लैक पपर, शॉल टेस्ट, चिली फेक्स, बोड़ा सो हम, विनेगर डालेंगे, वह आपकी टेस्पे डिपन कर रहा है, डालें और चैना डालें, महमका से डालेंगे, हाफ टेबल स्टेबल स्टेवी कम, इसको अच्छी चला लेंगे, इसको हम अच्छी चला के, अब हम इसमें यह अपने चिली कर देंगे, इसको टाल देंगे, इसको हम अच्छी से मिला लिया है, और हम ग्यास को अपकी बंद कर देंगे, और इसे एक सर्विंग दिश में लिका लिया तो है, देखिए हमने अपने चिली प्रेटरों इसको सर्विंग दिश में निकाल लिया है, आप चाहें तो इसे ग तो आप तेस्ट पर डिपन करता है मैंने इसको हरी धनिया से गार्निश किया है अगर अगर आपको अगर मेरी यह रैस्पी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे शैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूले साथ ही कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर लगें थेंक यू